Hello students, welcome again, welcome to our channel UTUG education. Myself Aman. तो देखिए, इससे पहले वाले वीडियोस के अंदर अपने एक्सरसाइज 6A to 6C कर चुके हैं। आज की इस वीडियो के अंदर अपने एक्सरसाइज 6D करने वाले हैं, जो कि आपका चैप्टर है algebraic expression of your book composite mathematics.
Hello friends, welcome to UTUG education. We create thinkers.
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 5x plus, देखिए इस ब्रैकेट में क्या है, 3x minus 7। अब देखिए ब्रैकेट के बाहर जब भी प्लस का साइन हो तो आप उनके जो सिंबल्स हैं उन्हें एज it is लिख देंगे। जैसे कि यहाँ 3x plus का है और 7 का माइनस का है, तो हमने एज it is लिखा 5x plus 3x minus 7। तो यहाँ पर देखिए 5x plus 3x क्या हो गया, 8x minus 7। तो आपका आंसर क्या आ गया, 8x minus 7। और जब भी यहाँ पर सिंबल माइनस का होगा तो आपके जो अंदर वाले सिंबल्स क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। ऐसे क्वेश्चन भी करेंगे हम आगे। नेक्स्ट देखते हैं question number 2, 11 plus bracket minus 7a plus 4। देखिए मैंने आपको बोला जब भी यहाँ पर ब्रैकेट के बाहर सिंबल प्लस का हो आप सिंबल एज it लिख देंगे। तो 11 माइनस 7a plus 4। तो यहाँ पर देखिए 7a की कोई लाइक टर्म नहीं है, तो 4 और 11 इन्हें हम ऐड कर सकते हैं। 11 प्लस 4 क्या आ गया, 15 माइनस 7 है। ये क्या आपका हो गया answer. Next question number 3, 6x plus minus 7x minus 2y। अब यहाँ पर देखिए ये तो है x की टर्म, ये है y की टर्म। अब कोई भी टर्म को ऐड करने के लिए या सब्ट्रैक्ट करने के लिए वो टर्म क्या होनी चाहिए, लाइक टर्म्स होनी चाहिए। लाइक टर्म्स मतलब जो उनके जो वेरिएबल हैं, जैसे कि x है, अगर यहाँ पर भी x होता तो ये ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकती थी, लेकिन जब तक वेरिएबल सेम नहीं होंगे आप उन्हें ऐड नहीं कर सकते। तो यहाँ पर देखिए 6x, अब प्लस का साइन था, हमने एज it is इनके सिंबल लिख दिए, 6x minus 7x minus 2y। अब देखो एक तो है टर्म माइनस की, एक है टर्म प्लस की। जब भी दो डिफरेंट साइन होते हैं, अब ये दोनों देखो क्या है, लाइक टर्म है, ये भी x की टर्म, ये भी x की टर्म। अब लाइक टर्म है तो इनका निकालेंगे हम डिफरेंस। अब देखो डिफरेंस लगा निकालने के बाद में डिफरेंस क्या आएगा, 1 का। अब सिंबल किसका लगेगा, जिसका सिंबल क्या हो, बड़ा। यहाँ पर देखिए माइनस की टर्म क्या है, बड़ी है, तो यहाँ पर ये सिंबल भी किसका आएगा, माइनस का, माइनस एक्स माइनस 2y। अब देखिए 2y की कोई लाइक टर्म नहीं है तो इन्हें हमें एज it is copy कर दिया। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8, 8 माइनस 3y plus 4। अब देखिए माइनस जो होता है ये सिंबल बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है, आपको ये माइंड में लेके चलना है। जब भी माइनस किसी ब्रैकेट के बाहर आएगा आपके जो सिंबल्स हैं वो चेंज हो जाएंगे, प्लस वाले माइनस के हो जाएंगे और माइनस वाले प्लस के हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखो 3y भी प्लस का, 4 भी प्लस का। अब जब भी माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस इंटू माइनस माइनस, तो ये भी हो गया माइनस 3y, और ये प्लस वाला भी क्या हो गया माइनस का 4। अब यहाँ पर देखिए प्लस का 8 माइनस का 4, आंसर क्या आएगा प्लस का 4, तो 4 माइनस 3y आपका क्या हो गया आंसर। और बच्चों अगर आपको इस वीडियो का, इस चैप्टर के जो सोल्यूशन है इसका PDF चाहिए तो आप हमारा जो टेलीग्राम का जो चैनल है उसे ज्वाइन कर सकते हैं, उसके अंदर मैं आपको इसका PDF भी शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 5, 5a minus 4a minus 3x। अब यहाँ पर देखिए ये माइनस है, अब माइनस दिखते ही आपको समझ में आना चाहिए कि सिंबल्स क्या होंगे, चेंज होंगे। तो ये प्लस वाला तो हो जाएगा माइनस का, it means minus 4a, और माइनस वाला हो जाएगा प्लस का, it means plus का 3x। अब यहाँ पर देखिए प्लस का 5a minus का 4a, बचा क्या प्लस का a, और x की कोई लाइक टर्म नहीं है तो सिंपली आपका आंसर क्या आ गया a plus 3x। Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। अब यहाँ पर देखिए 2y minus 3y plus 2 minus 6 plus 3y minus 8। अब यहाँ पर देखिए माइनस है मल्टीप्लाई में तो सिंबल क्या होंगे, चेंज होंगे, तो क्या हो जाएगा देखिए 2y plus का 3y क्या हो जाएगा माइनस का 3y, plus का 2 क्या हो जाएगा माइनस का 2, माइनस का 6 पड़ा ही है। अब यहाँ पर देखिए ब्रैकेट के बाद जो सिंबल है वो क्या है, प्लस का है, तो सिंबल हम एज it is copy कर देंगे, मतलब प्लस का 3y है माइनस का 8। अब यहाँ पर देखो y y वाली जो टर्म्स हैं उन्हें हम अलग देखिए इसे राउंड सर्कल लगा लेते हैं। अब यहाँ पर देखो ये तो हो गया प्लस का 3y, ये हो गया माइनस का 3y, cancel हो गए, बचा गया 2y, तो ये हमने लिख दिया 2y। उसके बाद देखिए विदाउट वेरिएबल जो टर्म्स हैं उन्हें मैं ट्रायंगल से शो कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए माइनस का 2 है, माइनस का 6 है, माइनस का 8 है। जब भी सिंबल सेम होंगे तो हम उनको ऐड करेंगे और सिंबल वही लगा देंगे। अगर यहाँ पर मान लीजिए +2 +6 एंड +8 होता तो इन्हें हम ऐड करके प्लस का 16 लिख देते, लेकिन यहाँ पर ये सभी के सभी क्या हैं माइनस के, तो आंसर क्या आ गया 2y minus 16। Next देखिए क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 में देखेंगे 3c minus 2c plus 5d minus d। अब यहाँ पर देखिए, अब ये माइनस डी तो माइनस का ही पड़ा है, इस पर कुछ छेड़ नहीं करनी अपने को। अब यहाँ पर ये सिंबल आ गया माइनस का। अब माइनस का सिंबल आते ही ये अंदर वालों के सिंबल क्या कर देगा, चेंज कर देगा। प्लस का 2c क्या हो जाएगा माइनस का 2c, plus का 5d क्या हो जाएगा माइनस का 5d, बाकी एज it is पड़ा था। अब देखो प्लस का 3c minus 2c बचा c plus का माइनस 5d minus d। मैंने आपको जब भी बोला जब भी सिंबल सेम होंगे, टर्म्स लाइक होंगी तो ये ऐड हो जाएंगे। अब ये देखो क्या हो गया माइनस का 60, तो आपका आंसर क्या आ गया c minus 6D। Next देखते हैं question number 8, 4t plus 3 minus 2t minus 4। अब यहाँ पर देखो हम इसको ब्रैकेट टू ब्रैकेट सोल्व करते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए माइनस से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 2t plus का क्या हो जाएगा, माइनस का, 4 माइनस का ये क्या हो जाएगा, प्लस का। तो आपके पास फाइनली बचा क्या, 4t plus bracket के अंदर, इसे क्या बोलते हैं, बिग ब्रैकेट। तो यहाँ पर देखिए 3 माइनस 2t plus 4। अब यहाँ पर देखो ब्रैकेट के बाहर सिंबल क्या है, प्लस का, प्लस का सिंबल है तो एज it is जो भी सिंबल्स रहेंगे उसको हम कॉपी कर देंगे, मतलब 4t plus 3 minus 2t plus 4। अब यहाँ पर देखिए एक तो आ गया 4t plus का, 2t आ गया माइनस का, तो 4t minus 2t बचा क्या, 2t, plus का 3 प्लस का 4 ऐड करने पर क्या आ गया, 7। तो आपका आंसर क्या आ गया, 2t plus 7। Next देखते हैं question number 9, 3 minus big bracket x minus small bracket 4x plus 3y plus 5y। अब देखो प्लस का 5y as it is रहेगा, 3x as it is रहेगा। अब यहाँ पर सिंबल है माइनस का, माइनस का सिंबल है तो अंदर के सिंबल क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। It means minus 4x minus 3y। अब देखिए इस किस बिग ब्रैकेट के बाहर भी सिंबल क्या है, माइनस का, तो अंदर के सभी सिंबल चेंज होंगे। It means 3x plus का x minus का x, minus का 4x क्या हो गया, प्लस का 4x, minus का 3y क्या हो गया, प्लस का 3y, और प्लस का 5y क्या हो गया, माइनस का 5y। अब देखते हैं x वाली टर्म्स, एक तो आ गया प्लस का 3x, एक आ गया माइनस का x, एक आ गया प्लस का 4x, और y में देखिए एक तो आ गया 3y और एक आ गया माइनस का 5y। अब देखो 3x plus का, देखिए जिसके कोई सिंबल नहीं वो प्लस का, अब 3x plus 4x ये हो गया 7x, 7x minus x ये आपका आंसर आ गया 6x। अब यहाँ पर देखिए माइनस का 5y और प्लस का 3y, अब देखिए सिंबल डिफरेंट है तो डिफरेंस निकालेंगे। It means answer तो आएगा 2y। अब प्लस का आएगा या माइनस का, ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा कि सिंबल जो है, जो बिग टर्म है वो कौन सी है, बड़ी टर्म माइनस की है तो आंसर क्या आ जाएगा, माइनस का 2y। This is your answer. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। तो क्वेश्चन नंबर 10 में देखेंगे, अब इस ब्रैकेट को हम क्या बोलते हैं, करली ब्रैकेट, करली ब्रेसेस। तो curly braces 6x square minus 2x square minus y square minus 2y square. अब देखिए इस ब्रैकेट के बाहर क्या आ गया, माइनस। माइनस क्या होता है, गेम चेंजर, मतलब साइन चेंजर्स। अब ये प्लस वाला तो हो जाएगा माइनस का 2x square, minus का वाई स्क्वायर हो जाएगा प्लस का वाई स्क्वायर। तो फाइनली आपके पास आया क्या, 6x square minus 2x square plus y square minus 2y square. अब देखिए प्लस का 6x square minus का 2x square बचा क्या, प्लस का 4x square.
प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का 2y square. अब देखो बड़ी टर्म किसकी है, माइनस की, तो माइनस माइनस वाई स्क्वायर, तो आपका आंसर क्या आ गया, 4x square minus y square. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। तो क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे, माइनस एक तो बाहर पड़ा है, करली ब्रेसेस माइनस 2b। अब इस देखिए स्मॉल ब्रैकेट के बाहर भी माइनस है, तो अंदर वाली टर्म्स की क्या हो जाएंगे, सिंबल चेंज, मतलब minus 2b minus 3b minus 8c। अब ये हो गया। अब इसके बाद देखो इस करली ब्रेसेस के बाहर भी क्या पड़ा है, एक माइनस पड़ा है। उससे पहले हम सॉल्व कर लेते हैं। ये देखिए दोनों के दोनों क्या है, लाइक टर्म्स हैं, b है, तो माइनस 2b minus 3b क्या हो गया, माइनस का 5b minus 8c। अब इस माइनस से जब मल्टीप्लाई करेंगे दोनों माइनस वाले केस में कन्वर्ट हो जाएंगे प्लस वाले में, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 5b plus 8c। Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12। तो क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, माइनस ब्रैकेट में 49 minus a square minus 5a square. अब देखिए सबसे पहले इस माइनस को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो माइनस का 49 माइनस का ए स्क्वायर क्या हो गया, प्लस ए स्क्वायर, और माइनस 5a square पहले से ही पड़ा है, तो अब इन्हें ऐड कर देंगे। देखिए माइनस का 5a square है और प्लस का ए स्क्वायर है, बचेगा क्या, 4a square. तो फाइनली आपका आंसर क्या आ गया, minus 49 minus 4a square. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13। तो क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, evaluate the expression given below for a is equal to -4। अब यहाँ पर देखिए जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू आपको गिवन है, कितनी गिवन है, -4। तो आपको इन एक्सप्रेशन के अंदर पुट करना है और आंसर निकालना है। अब एक्सप्रेशन क्या है, a minus 8, तो a की जगह हमने पुट कर दिया -4, -4 प्लस 8, साइन डिफरेंट है, आंसर प्लस का आएगा क्योंकि 8 बड़ा है, तो आंसर क्या आ गया 4, किसका, प्लस का, तो हमें लिखने की जरूरत नहीं है। तो 6a minus 14, a की जगह लिखा हमने -4, -4 इंटू 6 -24 और -14 पड़ा है, दोनों टर्म सिंबल सेम है तो ऐड हो जाएंगे, तो -24 and -14 answer -38। Next question number 3, 7a square plus a minus 20। अब यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर की जगह हमने पुट किया -4, -4 का square plus 7 into -4 minus 20। अब देखो स्क्वायर का मतलब क्या होता है, -4 इंटू -4। अब यहाँ से देखिए माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस ए 4 इंटू 4 16, तो 7 इंटू 16 माइनस, देखिए ये प्लस का था ये माइनस था, plus into minus minus, 7 into 4 28 और माइनस 20। अब यहाँ पे देखिए 7 इंटू 16 करने पर 112 माइनस 28 माइनस 20, ये आ गया माइनस का 48, तो 112 में से हमने माइनस किया 48, तो आपका आंसर क्या आ गया 64।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 में देखिए a cube plus 2a square minus a plus 5। अब यहाँ पर देखिए क्यूब में, अब आपको एक चीज़ समझिए, देखिए माइनस अगर यहाँ पर क्यूब करेंगे, क्यूब का मतलब multiply by 3 times minus 4 into minus 4, तो माइनस इंटू माइनस हो गया प्लस और प्लस इंटू माइनस हो गया माइनस, तो आपका आंसर क्या आएगा माइनस का 64। और यहाँ पर स्क्वायर तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ क्या हो जाएगा 16, तो 2 इंटू 16 और minus into minus plus, plus 4 plus 5, तो 4 प्लस 5 क्या हो गया 9, 2 इंटू 16 32 और माइनस का 64। तो इनको जब हमने इसको सोल्व करेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा माइनस का 23। Next question number 14, given m is equal to -2 and n is equal to 6, evaluate. अब आपको देखिए दो वेरिएबल, वहां पर सिर्फ एक ही वेरिएबल था जो कि क्या था a, यहाँ पर आपको जो वेरिएबल गिवन है वो क्या है m and n। तो चलिए इन्हें सोल्व कर देते हैं। M plus n, अब देखिए m minus का 2 है और n plus का 6 है, तो -2 प्लस 6 क्या आ जाएगा आपका आंसर 4। किसका प्लस का, क्योंकि प्लस की टर्म बड़ी है। Next question number second, 2m square plus 8n। अब m square मतलब 2 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर होता है 4, अब ये माइनस है तो ये क्या हो जाएगा -4 into minus, sorry -2 into minus 2 minus into minus plus, तो यहाँ पर क्या आ गया 2 इंटू 4, 8 इंटू 6 क्या होता है 48, 4 इंटू 2 हो गया 8, 8 प्लस 48 क्या आ गया 56, तो आपका आंसर क्या आ गया 56। नेक्स्ट देखते हैं m square minus n square, तो m square देखिए -2 का स्क्वायर, n square मतलब 6 का स्क्वायर, तो -2 का स्क्वायर होता है 4, 6 का स्क्वायर होता है 36। अब बीच में सिंबल किसका है माइनस का है, तो माइनस का माइनस रहने दो। अब सिंबल डिफरेंट है तो डिफरेंस निकालेंगे, तो 36 माइनस 4 क्या होता है 32, लेकिन माइनस का 32 क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर जो माइनस की टर्म क्या है बड़ी है, तो आपका आंसर क्या आ गया -32। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 में देखिए 3m cube plus 2m square n plus n cube. अब यहाँ पर देखिए इसका जो सोल्यूशन है मैंने आपको यहाँ पर स्क्रीन पे दे रखा है, आप इसको खुद करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट आता है, समझ में नहीं आता, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो कौन से चैप्टर पे बनाना है उसके लिए भी आप हमें कमेंट कीजिए। अगर आपको PDF चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम का जो चैनल है उसे ज्वाइन कर सकते हैं और अपने फ्रेंड को शेयर ज़रूर करें। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी बहुत हेल्प भी मिल रही है, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं, अगर आप अपना जो होमवर्क है वो इन वीडियो के सोल्यूशन से कर पा रहे हैं, तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चाहे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम आगे और वीडियोस बनाएं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं।
Simplify the expression and find their values if x is equal to 2, a is equal to -1 and b is equal to -3। अब यहाँ पर आपको तीन वैल्यूज गिवन है, x given है +2, a है -2 एंड b है आपका -3। तो चलिए कर देते हैं। तो एक्सप्रेशन, सबसे पहले हम एक्सप्रेशन देखेंगे क्या है, 4a² minus b² plus 6a² minus 7b²। अब यहाँ पर देखिए x है ही नहीं, तो हमें सिर्फ a और b की वैल्यू पुट करनी है। तो a क्या है आपका -1 का स्क्वायर, तो 4 इंटू -1 का स्क्वायर, उसके बाद माइनस बी स्क्वायर मतलब -3 का square, plus 6 into a square मतलब -1 का स्क्वायर और माइनस 7 इंटू बी स्क्वायर मतलब -3 का स्क्वायर। ये हमने सिंपली इस एक्सप्रेशन के अंदर a और b की वैल्यूज पुट की हैं। उसके बाद देखिए किसी भी, देखिए आपको ध्यान रखना है, जब भी आपकी एक्सपोनेंट एंड पावर आप समझ रहे होंगे, बेस, इसे हम क्या बोलते हैं, देखिए ये होता है बेस और ये होती है इसकी पावर x। जब भी बेस एक पॉजिटिव नंबर होगा, नेगेटिव नंबर होगा और आपकी पावर इवन होगी, तो आपका जो आंसर आएगा वो हमेशा क्या आएगा, एक पॉजिटिव नंबर आएगा। मतलब यहाँ पर -1 है, पावर 2 हो गई, 4 हो गई, 6 हो गई, 8 हो गई, अगर कोई भी इवन नंबर होगा तो जो आपका आंसर हमेशा किस में आएगा, प्लस। लेकिन अगर ये पावर अगर ओड नंबर हो गई तो आपका आंसर हमेशा क्या आएगा, माइनस में। अब ऐसा क्यों होता है, देखिए -1 इंटू -1, अभी हमने स्क्वायर का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई बाय 2 टाइम्स, तो minus into minus plus, 1 into 1 1। लेकिन यही अगर इसकी पावर ओड होती, -1 इंटू -1 इंटू -1, तो minus into minus plus, plus into minus minus, तो आपका आंसर क्या आ जाता, -1। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर देखिए -1 की स्क्वायर क्या हो गई, 1, 4 इंटू 1 4। नेक्स्ट -3 की स्क्वायर हो गई 9, अब ये बाहर माइनस पड़ा ही है तो 9 का 9 लिख दिया। नेक्स्ट देखिए -1 की स्क्वायर होती है 1 और ये आ गया प्लस का 6। उसके बाद देखिए -3 की स्क्वायर हो गई 9, 9 इंटू 7 क्या हो गया, 63। अब हम इन्हें ऐड कर देंगे। अब देखिए 6 प्लस 4 हो गया 10, 10 माइनस 9 ये आपका आ गया प्लस का 1। अब प्लस का 1 और माइनस का 63, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, माइनस का 62। तो बच्चों अगर वीडियो समझ में आ रही है, अगर ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो आप वीडियो को बैक करके दोबारा देख सकते हैं। फिर भी अगर समझ में नहीं आए तो आप कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए 15th question का पार्ट 2। तो पार्ट 2 में देखिए क्या है, 3x²। अब यहाँ पर देखिए x है, लेकिन x की वैल्यू हमारे पास क्या है, 2, minus a b plus x square 4x square plus 11ab। तो यहाँ पर पुट करते हैं, देखिए x की जगह मैंने पुट किया 2, A की जगह -1, b की जगह -3, वैसे ही x की जगह 2 और a की जगह -1 एंड b की जगह -3। अब यहाँ पर देखिए 2 का स्क्वायर क्या होता है 4, मतलब 3 इंटू 4। अब यहाँ पर देखिए -1 इंटू -3 ये हो गया प्लस का 3, और 3 इंटू 8 क्या हो गया 24, और माइनस का सिंबल एज it is पड़ा है, तो ये हो गया 24। नेक्स्ट देखिए 2 का स्क्वायर क्या होता है 4 इंटू 4। अब देखिए यहाँ पर -1 इंटू -3 ये तो आ गया प्लस का 3, 3 इंटू 11 33। आगे सोल्व करते हैं, 3 इंटू 4 हो गया 12, -24 प्लस 16 माइनस 33। अब इन्हें जब हम प्लस और माइनस करेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा फाइनली 37 is your answer. तो बच्चों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.